प्यासो रहो न दस्त में बारिश के मुतजीर, मारो जमी पे पाँव को कि पानी निकल पड़े। अगर आप अपने जीवन में कुछ करना चाहते हो तो बच्चों मेहनत करनी पड़ेगी। बार बार आप लोगों को एक ही बात कहते हैं, उद्यमेन ही सिद्ध्यंती कार्याणि न मनोरथे, न ही सुप्त शिष्य से प्रविशंति मुख्य मृगा। सुना है क्या आपने कभी? यानी मन में विचार कर लेने से ही उपलब्धियां हासिल नहीं होती हैं, उन उपलब्धियों को हासिल करने के लिए इंसान को मेहनत करनी पड़ती है। इसलिए आप अपने जीवन में अगर कुछ बनना चाहते हो तो मेहनत करें। श्लोक जो आपके सामने कोटेशन लिखा हुआ है उसका अर्थ देखिए कितना शानदार है। प्यासो रहो न दस्त में बारिश के मुंतजीर, यानी बारिश का इंतजार करने वाला जंगल में कोई इंसान अगर परेशान है तो उसे इस तरीके से पांव को जमीन से टकराना चाहिए कि जमीन में से पानी निकल पड़े। संभव है क्या ये? इसका कहने का तात्पर्य यह है कि जब कभी भी हम अपनी किसी प्रकार की मुसीबत में आए तो प्रयास इतना शानदार करना चाहिए कि वो मुसीबत मिट जाए। हालांकि ये संभव नहीं होता है कि जोर से जमीन में पांव मारने से पानी निकल जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि परिश्रम करने से सफलता मिलती है। तो हम अपने हाइट एंड डिस्टेंस एक्सरसाइज चल रही है और उस एक्सरसाइज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हमारे बाकी हैं। मैं अगला क्वेश्चन बता रहा हूं आप लोगों को, शानदार तरीके से देखिए। डायग्राम है आपके सामने, पहले क्वेश्चन पढ़ें, क्वेश्चन को समझें, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। एक नहर के एक तट पर एक टीवी टावर ऊर्ध्वाधर खड़ा है। एक टीवी टावर है जो सीधा खड़ा है। टावर के ठीक सामने दूसरे तट के एक अन्य बिंदु से टावर के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। यह नहर है, यहां से लेकर के, यहां से लेकर के और यहां तक यह पूरा नहर है। इस नहर से, नहर के इस दूसरे किनारे से जो टीवी टावर के शिखर का कोण बन रहा है वो 60 डिग्री का है। कितने डिग्री का? इसी तट पर उस बिंदु से 20 मीटर दूर, यहां से 20 मीटर दूर यह दूरी है वो कितने मीटर की है? 20 मीटर की। 20 मीटर दूर उस बिंदु को मीनार के पास से मिलाने वाली रेखा पर स्थित एक अन्य बिंदु से टावर के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। यहां से जो थीटा बन रही है वो थीटा 30 डिग्री की है। पूछा क्या है इसने, वो ध्यान से देखना है आपको। शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, टावर की ऊंचाई और नहर की चौड़ाई याद करनी है। हमारे सामने दो समस्याएं हैं, उन दोनों समस्याओं को हम किस तरीके से फेस करें, किस तरीके से हम हल करें, वो सबसे पहले कंसेप्ट आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए। जब तक कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा we can not go forward, आगे नहीं चल सकते हम। कैसे? यहां से थीटा, टीवी टावर के शिखर की थीटा 30 डिग्री है और यहां से 60 डिग्री है। ये जो डिस्टेंस दी है इस किनारे से 20 मीटर दूर, वो 20 मीटर की है। अपने को टीवी टावर की हाइट फाइंड करनी है, तो मैं इसको एच मान लूं क्या, और ये जो डिस्टेंस है इस डिस्टेंस को मैं एक्स मान लूं।
हमारा सवाल हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन की आवश्यकता नहीं है, पूरी डाटा अपने सामने फीडिंग में कर लिया हमने फीड। इसको ट्रायंगल बनाएंगे हम ए बी सी या ए बी सी, चार बिंदु जो हैं वो किसी तरीके से नाम लिख सकते हैं। मैं इसका नाम डी दे रहा हूं या आप बी दे सकते थे इसका नाम, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर करें क्वेश्चन को आगे। सबसे पहले कौन सा ट्रायंगल लें, एक बार ये बीच वाली लाइन को अगर मिटा हुआ समझेंगे तो हमारा ट्रायंगल बनेगा ए डी सी। अगर बाहर वाली आउटलाइन को हम छोड़ेंगे तो दूसरा ट्रायंगल बनेगा, वो है ए बी सी। क्लियर? कौन सा ट्रायंगल लें, कोई सा भी ले लें। हाँ, ऊपर लिखेंगे माना टावर की ऊंचाई एच मीटर, कितनी? एच मीटर, और नहर की चौड़ाई, नहर की चौड़ाई इक्वल टू एक्स मीटर। थोड़ा सा मैं पेन की, पेन को मोटा कर लेता हूं, अपने को सही तरीके से समझ में आ जाए। हाँ, चौड़ाई ऊंचाई है टावर की एच मीटर और नहर की चौड़ाई है X metre. Triangle A D C ले रहे हैं अपने, ए डी सी में वही चीज है, लंब बटा आधार कितना है C D, equal to theta कौन सी लगती है टेन, सीधे थीटा की वैल्यू लगा देता हूं मैं तीस डिग्री, टेन तीस डिग्री। ए सी का मान एच है, सी डी का नाप ट्वेंटी प्लस एक्स मीटर है, यहां से यहां तक ट्वेंटी मीटर है और यहां से यहां तक हमने सी लेट किया है, तो twenty plus X equal to tan thirty degree की वैल्यू कितनी होती है one by under root three. Cross multiply करें तो क्या लिखेंगे, अंडर रूट तीन H equal to twenty plus X, इसको आप और H equal to twenty plus X divide by under root three, ये आ गई आपकी इक्वेशन नंबर एक। याद रखना है ये एच की वैल्यू है, किसकी? एच की वैल्यू है। दूसरा ट्रायंगल लें, उस ट्रायंगल में देखिए क्या है, हाँ ट्रायंगल ए बी सी में, ट्रायंगल ए बी सी में लंब जिसका नाम है ए सी और बट्टे में क्या है बी सी, इसका बेस इक्वल टू क्या आएगा? वही टेन थीटा, लेकिन अब की बार थीटा की वैल्यू कितनी है? 60 डिग्री। आगे ए सी की वैल्यू आपने कितनी मानी थी? एच, और बी सी की वैल्यू कितनी है? हाँ, एच के बराबर 20 प्लस एक्स ये आया ना, या एक्स ले लें, एक्स बराबर है टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू कितनी है? Under root three by one. अब देखिए आप एच को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एच और एक्स को अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो अंडर रूट थ्री एक्स। यह है इक्वेशन नंबर दो। यहाँ एच की वैल्यू ये आ रही है, आ रही है ना? ऊपर तो एच की वैल्यू ये आई थी 20 plus x by under root three, और यहाँ आई है h equal to under root three x. तो एच को एच के इक्वल मान लें, एच के इक्वल में एच रख देते हैं, पुट करेंगे तो क्या आएगा, ध्यान देंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट और सेकंड के मुताबिक 20 plus x under root three किसके इक्वल है? अंडर रूट थ्री एक्स के इक्वल है। यही है ना इक्वेशन नंबर टू के अकॉर्डिंग। क्रॉस मल्टीप्लाई करें, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या इतना आएगा? तीन एक्स, और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी प्लस एक्स। ठीक, ट्रांसफर कर लें हम एक्स का, तो यहाँ कितने हो जाएंगे? Three x minus x equals to twenty. तो मैं सीधा भी लिख सकता हूं two x equals to twenty और x equals to twenty divide by two, तो कितने आ जाएंगे? टेन मीटर। टेन मीटर क्या है? टेन मीटर क्या है? आपने जो एक्स माना था, और एक्स आपने क्या माना था? नहर की चौड़ाई मानी थी। तो नहर की चौड़ाई कितनी हो गई? दस मीटर की। अब नहर की चौड़ाई या एक्स को आप इस समीकरण में रखें, चाहे समीकरण एक में रख दें या दो में रख दें, दो इजी है इसलिए दो में रखें। एक्स की वैल्यू टेन रखते ही और हाइट कितनी आ जाएगी टावर की? Under root three into ten. नहीं समझ में आया? देखिए x इक्वल टू टेन समीकरण दो में या समीकरण एक में किसी में रख दें, समीकरण एक में पुट करने पर रखने पर क्या आएगा? H equal to under root three x था ना, तो h इक्वल टू कितना आ जाएगा? अंडर रूट थ्री इंटू टेन, और अंडर रूट थ्री की वैल्यू होती है एक पॉइंट सात तीन दो इंटू दस, तो एच कितना आ जाएगा? सत्रह पॉइंट तीन दो मीटर। ये क्या है?
समीकरण दो।
हाँ, समीकरण दो कर दें, समीकरण दो, समीकरण दो में रखा है हमने, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई? सत्रह पॉइंट तीन दो। और एच क्या था हमारा? उस टीवी टावर की ऊंचाई हमने एच मानी थी। अब देखिए आपके सामने पूरा क्वेश्चन।
समझते हुए आगे बढ़ें और क्वेश्चन को कंप्लीटली अपने दिमाग में बैठाएं। ओके, हाँ, कंसेप्ट क्लियर है। डायग्राम को अपने दिमाग में रखें, डायग्राम के आधार पर ही अपने क्वेश्चन को आगे चलाएं। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ रहा हूं। देखिए दूसरा क्वेश्चन लीजिए। हाँ, क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा, डायग्राम मैंने पहले से ही फिट कर रखा है। क्वेश्चन क्या है, उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही हम यहाँ पर जो डाटा दे रखे हैं वो डाटा लिखेंगे। क्या है, सात मीटर ऊंचे भवन के शिखर से, यह भवन है और इस भवन की ऊंचाई जो है वो सात मीटर है। इसकी हाइट कितने है, सात मीटर। शिखर से एक केबल टावर के शिखर का अवनयन कोण, इसके शिखर से इसके शिखर का अवनयन कोण जो है वो साठ डिग्री का है। कितने डिग्री का, साठ डिग्री का। और उसके बाद का अवनमन कोण पैंतालीस डिग्री है। नीचे की तरफ जो कोण बनेगा वो कोण कितने डिग्री का होगा, देखिए अवनमन कोण बनाएंगे तो आपको इस तरीके से लेना पड़ेगा। यह यहां पर पैंतालीस का बन रहा है ना, तो ये भी पैंतालीस डिग्री का ही होगा। कितने का, पैंतालीस डिग्री का। क्लियर है बात। अब चूंकि ये सात मीटर की है तो यहां से लेकर के यहां तक इस मीनार क्या, क्या नाम है इसका, टीवी टावर, इस टीवी टावर की हाइट कितनी हो जाएगी यहां तक। देखिए मैं सीधी लाइन खींच देता हूं, कंफ्यूजन ना हो आप लोगों के, सीधी लाइन खींच देता हूं मैं, ध्यान दें। ये यहां से लेकर के यहां तक ये सात मीटर ऊंचाई है, तो ये ऊंचाई कितनी होगी, यहां तक तो सात होगी होगी, होगी या नहीं होगी, ये सात मीटर हो गई। ऊपर वाले को हम क्या मान लें, एच मान लें। यहां से जो नीचे की तरफ एंगल बन रहा है वो कितने डिग्री का है, पैंतालीस डिग्री का। ये एंगल जो है वो पैंतालीस का होगा अवनमन कोण। तो यहां पर एकांतर कोण होने के कारण ये एंगल भी पैंतालीस डिग्री का होगा। इससे ऊपर वाले को अपने, ऊपर वाले से अपने को अब कोई मतलब नहीं होना चाहिए। ये एंगल काम मिलेंगे। इसको मैं एक्स मान लूं, ये हमने एच माना है, एक्स मीटर। अब देखिए वही बात, दो ट्रायंगल हैं, एक एबीसी बिंदु, एक यहां पर सी डी और ई, इतने बिंदु हम काम में ले रहे हैं। सबसे पहले हमारे सामने जो ट्रायंगल आ रहा है वो ट्रायंगल लेंगे हम B E A, B E A triangle, ये फाइंड कर लेते हैं अपने पहले। ट्रायंगल बी ई ए में हमने क्या मान लिया है, बी ई की लंबाई कितनी है, B E equal to X metre, और ए बी की लेंथ हाइट कितनी है, सात मीटर। क्वेश्चन से अब अपने को कोई मतलब नहीं है, पूरी चीज यहाँ है। क्या ज्ञात कर लें अपने, x की वैल्यू फाइंड कर लें, और ए बी बटा बी ई किस थीटा में जाता है, ए बी बटा बी ई में थीटा कौन सी लगाएँ, टेन। कितने डिग्री है, पैंतालीस डिग्री। तो बच्चों सबसे पहले तो ये ध्यान में रखना है आप लोगों को कि टेन पैंतालीस जहाँ होता है वहाँ पर लंब और आधार दोनों बराबर होते हैं, परपेंडिकुलर और बेस दोनों का रेशियो बराबर आता है, यानी एक ही होता है। तो टेन पैंतालीस की वैल्यू लिख देंगे हम, ये आ गया सात, बी ई की वैल्यू एक्स मानी थी, टेन पैंतालीस की वैल्यू एक है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सात मीटर। कितनी, सात। तो ये एक्स किसके इक्वल है, एक्स किसके इक्वल हुआ, सात के इक्वल हो गया। इक्वल टू सेवन कर दूँ क्या, जो नेक्स्ट इक्वेशन में काम में लेंगे हमने। अब चूँकि ये सात है तो यहाँ से यहाँ तक कितनी है, सात है, लिख दें क्या इसको, सात मीटर। अब जो ट्रायंगल दूसरा बन रहा है वो है C A D, triangle, triangle C E C A C A D में, ठीक है, ध्यान से देखें क्या लिखें, ए डी बट्टा ए डी बट्टा में, सॉरी सी डी बट्टा में, ध्यान दे थोड़ा सा, सी डी है ना, सी डी बट्टा A D equal to theta वही है टेन, कितने डिग्री लगा दूँ, सिक्सटी डिग्री। क्या चक्कर है, टेन सिक्सटी डिग्री। सी डी की वैल्यू कितनी है, आपने एच मान रखी है, एच। ए डी की वैल्यू आपने दूसरी इक्वेशन के मार्फत इस ट्रायंगल से फाइंड की थी, ये सात मीटर की है तो ये भी सात मीटर की ही होगी, लिख दें यहाँ सात। टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू अंडर रूट एक और H equal to seven under root three metre. ये क्या आया है, यह हाइट आई है सात अंडर रूट तीन जो आपने एच मान रखी है। अब चूँकि पूरे टीवी टावर की लंबाई अपने फाइंड करें तो कितनी आएगी, टीवी टावर की लंबाई ऊंचाई कितनी होगी, ऊंचाई कितनी हो जाएगी, सात अंडर रूट तीन आपने फाइंड की है और सात ऑलरेडी दे रखी है, ये हमने मान ली इसको सात, नहीं माना था क्या, तो दोनों को प्लस करेंगे तो कितने आएगा, कॉमन लीजिए दोनों में सात, और यहाँ पर कितना आएगा, कंफ्यूज हो रहे हो देखिए थोड़ा सा मैंने सही लिख देता हूँ मैं, सात अंडर रूट थ्री प्लस सात, सात को कॉमन लेंगे तो यहाँ आएगा अंडर रूट तीन, यहाँ आ जाएगा एक, सात अंडर रूट तीन की वैल्यू रख दें एक पॉइंट सात तीन दो प्लस एक, अब क्या आएगा? सात, और इन दोनों को जोड़ेंगे तो दो पॉइंट सात तीन दो, और सात से इसको मल्टीप्लाई कर दें, चौदह बाईस इक्यावन पाँच चौदह उन्नीस, तो तीन अक्षर के बाद उन्नीस पॉइंट एक दो चार मीटर ऊंची ये टीवी टावर है। क्लियर? देखिए क्वेश्चन को समझ में आना चाहिए अच्छे से। पूछा क्या था हमने, क्या फाइंड किया? सात मीटर ऊंचे भवन के शिखर से केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है और उसके बाद का पैंतालीस डिग्री है। टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। बिल्कुल टावर की ऊंचाई हमने फाइंड की है। तो सभी हमारे दर्शक जो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रकार की कक्षा से जुड़े हुए हैं, हम उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारे वीडियो को देखा, उन्हें लाइक किया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते जा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। चलो बच्चों, आपकी डिमांड है तो एक क्वेश्चन हम और बताते हैं आप लोगों को और इसी वीडियो में ही इंक्लूड कर लेते हैं, आपके अच्छे से समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से, शानदार चित्र बनाया मैंने, नहीं बनाया? अच्छा, एक दृश्य बनना चाहिए, वो दृश्य आप लोगों के दिमाग में बैठना चाहिए। क्या दिया है क्वेश्चन देखिए, दो पानी के नाव हैं, इधर एक लाइट हाउस है। इस लाइट हाउस के यहां से कोई भी गार्ड या उन, उन उनको इंडिकेट करने वाला, जहाजों को इंडिकेट करने वाला या जहाजों को प्रकाश दिखाने वाला कोई व्यक्ति यहाँ स्थिर खड़ा है। दो नाव हैं। क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, समुद्र तल से पचहत्तर मीटर ऊंचाई पर, समुद्र के तल से इसकी लाइट हाउस की हाइट कितनी है? पचहत्तर मीटर। तो सबसे पहले तो आपके दिमाग में यह आना चाहिए कि इस लाइट हाउस की ऊंचाई पचहत्तर मीटर है। समुद्री जहाजों के अवनमन कोण पैंतालीस डिग्री और तीस डिग्री है। देखिए सबसे पहले तो आपके दिमाग में एक कंसेप्ट आना चाहिए कि ये अवनमन कोण क्या होता है और ये किस तरीके से काम करता है। थोड़ा सा हो सकता है कि ये टेढ़ा खींचा जाए। ये देखिए इस तरीके से मैंने एक सीधी लाइन खींची है, थोड़ी सी टेढ़ी है भाई। चलो आपके दिमाग में आना चाहिए। यहां से जो एंगल बनेगा वो एंगल, ये जो एंगल बनेगा ये कितने डिग्री का बता रहा है अवनमन कोण है? तीस डिग्री का, और एक बता रहा है पैंतालीस डिग्री का। तो ये एंगल तो हो जाएगा पैंतालीस डिग्री का। कितने डिग्री का? पैंतालीस डिग्री का। और ये एंगल होगा तीस डिग्री का। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए था कि आपने तीस यहां क्यों नहीं लिखा, यहां क्यों लिखा है, पैंतालीस यहां क्यों नहीं लिखा, यहां क्यों लिखा है।
तो ये ध्यान में रखने की बात है कि जो यहाँ से जितना नजदीक होगा थीटा या कोण का मान उतना ही ज्यादा होगा। ज्यों ज्यों हम इसके करीब आते जाएंगे कोण का मान बढ़ता जाएगा, और ज्यों ज्यों हम इस लाइट हाउस से दूर होते जाएंगे कोण का मान कम होता जाएगा। तो ये एंगल है 30 डिग्री का। और ये अवनमन कोण और उन्नयन कोण वाली कहानी थोड़ी सी ध्यान में रखनी है आप लोगों को कि यहाँ पर जो एंगल बनता है ना, वो एंगल इस तरीके से जेड की आकृति जहां बनती है वहां एकांतर कोण होता है, और एकांतर कोण दोनों बराबर होते हैं। तो ये 45 डिग्री का, तो ये भी 45 का होगा, और इतना सा ये अगर 30 का है तो ये भी 30 का होगा। क्लियर है मेरी बात? अब देखो क्या पूछा है इसने, एक और एक जहाज, एक ही और एक जहाज दूसरे जहाज के ठीक पीछे हो तो दो जहाजों के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। इस जहाज के और इस जहाज के बीच में दूरी कितनी है वो दूरी अपने को फाइंड करनी है। मान लीजिए ये यहां से लेकर के और टीवी टावर तक इस जहाज की दूरी जो है वो तो है एक्स किलोमीटर की। इस जहाज से टीवी टावर की जो ये लाइट हाउस की जो दूरी है वो वाई किलोमीटर की, ऐसे मान ले, या आप इसको एक्स मान लें, इसको वाई मान लें। चलो मैं पूरे को मान लेता हूं पहले। पूरा कितना है? एक्स किलोमीटर। कितना? X kilometre. अब ट्रायंगल कौन सा काम में लेंगे, देखिए मैं बिंदु अंकित कर रहा हूं, ए बी, यहां लगा दिया सी और यहां लगा दिया डी। पहले ट्रायंगल ले रहे हैं अपने A C B, triangle A C B में लंब बटा आधार, यानी कि ए बी बटा, शुरुआत से क्वेश्चन कर रहे हैं उनमें एक ही बात मैं जोर दे रहा हूं, ध्यान रखें सुने तो, कि पहले अपने को दो साइड्स का रेशियो देखना है कि दो साइड हैं कौन कौन सी, एक ज्ञात और एक अज्ञात साइड ले रहे हैं। तो ये साइड है जिसको हम लंब कहते हैं और ये साइड जिसको हम आधार कहते हैं। तो लंब और आधार का एक संबंध है इस ट्रायंगल में, और उसको हम टेन थीटा में लेके जाएंगे क्वेश्चन को। तो ए बी बटा B C equal to tan कितने डिग्री? 30 डिग्री। ए बी की वैल्यू कितनी है? 75 किलोमीटर या 75 मीटर कह दो, सॉरी किलोमीटर नहीं मीटर, किलोमीटर में नहीं आ सकता भैया क्योंकि इसकी हाइट जो है वो मीटर में दे रखी है, इसमें मीटर में। तो 75 बटा पूरे के कितना माना आपने? एक्स इक्वल टू टेन तीस डिग्री की वैल्यू कितनी होती है? एक बटा अंडर रूट तीन। क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो x equal to seventy five under root three metre ये आएगा। अब दूसरे ट्रायंगल को लेवें जिसका नाम है ए डी बी, क्या लेवें? ट्रायंगल ए डी बी में, ट्रायंगल ए डी बी में वही ए डी, ए बी बटा अब की बार बी डी ले लेना, और बी डी का नाप आपने, आप क्या माने, इसको मैं वाई मान लेता हूं, वाई मीटर। कितने मीटर का? वाई मीटर का। बराबर टेन कितने डिग्री चलेगा? 45 डिग्री। अब ध्यान दें, ए बी की वैल्यू है 75, बी डी की वैल्यू है वाई मीटर और टेन 45 डिग्री की वैल्यू होती है 1। आगे हल करें अपने, तो y इक्वल टू क्या आएगा? 75 मीटर। नहीं आएगा क्या? क्या है? 75 मीटर। यहां से लेकर के यहां तक 75 है और यहां से लेकर के वहां तक 75 अंडर रूट थ्री मीटर है। तो इस x में से अगर y को मैं माइनस कर दूं तो इतना रह जाएगा ना, बी सी डी की दूरी। ध्यान दें, सी डी की दूरी बराबर सी डी की दूरी या दोनों जहाजों के बीच की दूरी, दूरी बराबर पूरे का नाप था बी सी, उसमें से हम बी डी को माइनस कर लेते हैं, यानी x में से y को माइनस कर लेते हैं। x की वैल्यू आई थी पचहत्तर अंडर रूट थ्री मीटर, पचहत्तर अंडर रूट थ्री, और y की वैल्यू आई है पचहत्तर मीटर की। अब दोनों में से कॉमन आ रहा है ना, क्या कॉमन है? 75। इसका इससे डिवाइड करेंगे तो अंडर रूट थ्री और इससे इसको डिवाइड करेंगे तो एक। ध्यान दें, आगे करें, पचहत्तर, दोनों की वैल्यू रख लें एक पॉइंट सात तीन दो माइनस एक। अब इसमें से इसको माइनस करेंगे तो पॉइंट सात तीन दो बचेगा ना, पॉइंट सात तीन दो को मल्टीप्लाई कर दो, यानी 75 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों जहाजों के बीच की दूरी आ जाएगी। नहीं आएगी क्या? ये रफ वर्क है और स्टूडेंट को खुद को करना चाहिए। मल्टीप्लाई कर लें और पीछे से तीन डिजिट छोड़ करके पॉइंट लगा दें, ठीक है। तो मैं एक बार पुनः है हमारे PARTH A point of GENIUS channel के सभी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत और शुक्रगुजार करता हूं, धन्यवाद देता हूं। सभी से आग्रह करता हूं कि चैनल पे जाएं और हमारे वीडियो को देखें। किसी प्रकार की कोई कमी हो तो कृपया कमेंट के माध्यम से बताएं, और अगर वास्तव में वीडियो अच्छा है तो चैनल को, वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।